हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Smart Jobs में। तो दोस्तों, आज की जो वैकेंसी है ये आ रही है TATA Power की तरफ से। TATA Power, TATA Power electrical, यहाँ पर इलेक्ट्रिक पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी की तरफ से ये वैकेंसी आ रखी है। और टाटा जो है अलग अलग क्षेत्र में वर्क करने लगा है। आजकल अभी आप लोग देख ही रहे हैं, रिसेंटली में टाटा इलेक्ट्रिक के क्षेत्र में भी वर्क कर रहा है। ट्रांसमिशन, डिस्ट्रीब्यूशन, जनरेशन, इसके अंडर सब कुछ होता है। यहाँ पर जो आप लोगों की मेन कंपनी रहने वाली है TATA Power रहने वाली है, इंडियन इलेक्ट्रिकल कंपनी है, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। साथ में बात करें गाइस हम लोग इस वैकेंसी की, तो यहाँ पर जो हमारी वैकेंसी निकल कर आ रही है एकदम लेटेस्ट निकल कर आ रही है। आप लोग अप्लाई जरूर करना, बहुत अच्छी रिक्रूटमेंट है। कौन कौन अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, यहाँ हम लोग सारी चीज़ें स्टार्टिंग में ही डिस्कस कर लेंगे, जिससे कि हमारे जो स्टूडेंट एलिजिबल हैं वो वीडियो को कंटिन्यू करेंगे एंड जो एलिजिबल नहीं है वो वीडियो को लाइक करके स्किप कर सकते हैं। सबसे पहले बात करें हम लोग यहाँ पर एक्सपीरियंस की, तो गाइज यहाँ पर एक्सपीरियंस और फ्रेशर दोनों अप्लाई कर सकते हैं। एक्सपीरियंस एंड फ्रेशर दोनों के लिए ये वैकेंसी आ रखी है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बात करें क्वालिफिकेशन की, तो क्वालिफिकेशन में यहाँ आप लोग diploma candidate, graduate candidate, also ITI candidate भी एलिजिबल हैं। यहाँ पर डिप्लोमा, ITI, Graduate सभी के लिए वैकेंसी निकाली गई है। अब बात आती है मेनली कि यहाँ पर बैच, क्योंकि गाइस काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जो हमारे 2022 में पास आउट हैं और उनका अभी रिजल्ट नहीं आया है। रिजल्ट आने की वजह से उन लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, क्योंकि यहाँ पर रिजल्ट आने, यहाँ पर क्या होता है, रिजल्ट अपलोड करना पड़ता है या फिर एन ए टी एस पोर्टल पर जो भी आप लोगों की वैकेंसी निकलती है, गवर्नमेंट अप्रेंटिस निकलती है, वहाँ पर एन ए टी एस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन मांगा जाता है और जो जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है या रिजल्ट नहीं आया तो उनका तो अप्लाई हो ही नहीं पाएगा। तो इसीलिए मैं उन लोगों को बोल रही हूँ, जिन जब तक कि आप लोगों का रिजल्ट नहीं आ जाता तो आप लोग गवर्नमेंट वैकेंसी के लिए तो अप्लाई ना करें, बट आप लोग प्राइवेट वैकेंसी के लिए अप्लाई कर लें। पहला कौन सी वैकेंसी के लिए, वॉक इन इंटरव्यू के लिए आप लोग अप्लाई करें। वॉक इन इंटरव्यू मैं डालती रहती हूँ, तो गाइज आप लोग प्लीज़ अटेंड कीजिए। और वॉक इन इंटरव्यू मैंने कल का भी डाला है, तो आप लोग 17 को वॉक इन इंटरव्यू अटेंड कर सकते हैं। नोएडा में है सुब्रोस का, अब आपने वीडियो नहीं देखी है तो लिंक आप लोग को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से जाकर आप लोग देख लीजिए। और गाइज ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट मैं आप लोग को देती रहती हूँ, तो आप लोग वॉक इन इंटरव्यू ज़्यादा से ज़्यादा अटेंड करें। और गाइज मैं ये बात क्लियर कर देती हूँ, अगर कोई से कोई भी आपसे पैसा चार्ज करता है तो आप मुझे पैसे ना दें, क्योंकि क्या होता है ना गाइज, देखिए ये बात तो आप लोग भी जानते हैं, आज की दुनिया में पैसे के लिए हर कोई आ, काम करता है। आप खुद भी जॉब करना चाहते हैं, पैसे के लिए करना चाहते हैं, बट क्या होता है हर स्टूडेंट या फिर हर जो इंसान होता है वो ईमानदार नहीं होता है। मान लीजिए कोई कंपनी है, कंपनी ने किसी एक स्टूडेंट को हायर किया, स्टूडेंट हो गया या कोई बड़ा पर्सन हो गया, एम्प्लॉय हो गया, उसको हायर किया ये बोलकर कि आप जाइए हम आपको पूरा मतलब सैलरी देंगे, और एक्स्ट्रा एडवांस में भी मिलता है उन लोगों को, कमीशन भी मिलती है। जैसे आप लोग जॉब पे लग जाते हैं तो उनको आप लोगों की कमीशन मिलती है कि उसने क्या हुआ इतने सारे स्टूडेंट को हायर करवाया है तो उसका कमीशन मिलेगा। तो उससे क्या होता है कि वो उस बंदे को पकड़ेंगे, वो थर्ड पर्सन होता है उसको पकड़ेंगे और उससे बोलेंगे हमारे लिए इतने सारे स्टूडेंट की रिक्वायरमेंट है तो हमें इतने सारे स्टूडेंट चाहिए। अब वो क्या करेंगे, वो मेनली या तो लिंक्डइन पर या फिर नौकरी डॉट पर या फिर अलग अलग प्लेटफॉर्म पर आप लोगों की वॉक इन इंटरव्यू या फिर आप लोगों के अलग अलग जो प्लेटफॉर्म होते हैं वहाँ पर वैकेंसी निकालते हैं। वैसे अगर कंपनी की तरफ से देखा जाए, कंपनी जब भी डायरेक्ट रिक्वायरमेंट निकालती है वो कभी भी पैसे चार्ज नहीं करती है। तो कंपनी सीधा कहती है कि हम कभी भी पैसे चार्ज नहीं करते। लेकिन ये जो थर्ड पर्सन होता है ये क्या करता है, ये स्टूडेंट से पैसे मांगने लगता है। इसको तो स्टूडेंट वैसे भी चाहिए क्योंकि पता है ना कि इसको इतने सारे स्टूडेंट लेके जाने हैं कंपनी के लिए, तो ये अपनी यहाँ से कमाई स्टार्ट कर देता है। अब यहाँ से इसको इस, इसको जॉब तो वैसे भी लगवाना है उन स्टूडेंट का, तो इसीलिए ये सोचता है क्यों ना इनसे कमाई कर ली जाए, पाँच सौ रुपये पाँच सौ रुपये सबसे लिया जाएगा, बहुत पैसा कमा लेगा ये इतने लोगों से। तो यही है मेनली थर्ड पर्सन का रोल। इसीलिए मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि थर्ड पर्सन का रोल ना हो, इसीलिए मैं भी हमेशा आप लोग को प्रेफर करती हूँ आप लोग डायरेक्ट इंटरव्यू के लिए जाया करें अगर आपके आसपास में लोकेशन है तो। तो आप लोग कोशिश करिए कि ये कॉल वॉल के झंझट में ना पड़े, क्योंकि कॉल वॉल पर क्या होता है बच्चों से पैसे मांगने लगते हैं, इतने पैसे लगेंगे इतने पैसे, लेकिन डायरेक्ट जब आप इंटरव्यू जाएंगे देने तो डायरेक्ट एचआर से आप लोग इंटरव्यू दे करेंगे तो वो पैसे नहीं मांगेंगे। ये चीज़ होती है मेन। अब आप लोगों को क्या करना है, डायरेक्ट आप लोगों को जो है टेलीग्राम पर जाना है। सिंपली आप लोगों को सीधा टेलीग्राम पर जाकर और उस लिंक पर क्लिक करना, आप लोगों को सीधा अप्लाई लिंक मिल जाएगी। तो आपको किधर उधर कहीं भी नहीं भटकना है, क्योंकि मैंने आपको सीधा लिंक दे रखी है। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, मैं नहीं चाहती कि आप लोगों की मिस हो जाए, इसीलिए आप लोग सीधा पॉइंट पर आ जाइए। यहाँ आप लोग स्टेप पर आ जाएंगे और आप लोग देख पाएंगे कि काफी अच्छी अपडेट आ रखी है। ये अपडेट देख सकते हैं। सबसे पहले आप लोग देख पाएंगे डिप्लोमा इंजीनियर्स के लिए आ रही है, मतलब डिप्लोमा ट्रेनी वालों के लिए, और ये लेटेस्ट अपडेट है सोलह नौ दो हजार बाईस को ही पोस्ट आउट की गई है। देख सकते हैं गाइस सोलह नौ सोलह नौ मतलब सोलह नौ एकदम लेटेस्ट, अभी तक किसी ने भी इस वैकेंसी के लिए अप्लाई नहीं किया है, तो जल्दी से जाना और अप्लाई कर देना, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो यहाँ इलेक्ट्रिकल वाले अप्लाई करेंगे। अब गाइस यहाँ मेन बात आती है कि क्या 2022 वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तो जी हाँ बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर रिजल्ट वगैरह आप लोगों का नहीं अपलोड कराया जाएगा, यहाँ सिंपली आप लोगों का रिज्यूम अपलोड कराया जाएगा। अब बात करते हैं इलेक्ट्रिकल वालों की, तो इलेक्ट्रिकल से रिलेवेंट कई सारी ब्रांच होती है, जैसे electrical and electronics, electronic, electrical telecommunication वगैरह, इस तरीके से रिलेवेंट कई सारी ब्रांच होती है, ये सभी अप्लाई करेंगे। यहाँ ओनली ऑन डिप्लोमा कैंडिडेट ही अप्लाई करेंगे। अब आता है एग्जीक्यूटिव की, तो एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग यहाँ मार्केटिंग के क्षेत्र में निकली है ये। यहाँ सिर्फ और सिर्फ Graduate वाले अप्लाई करेंगे। Graduate, Graduate में जैसे बीए कर सकते हैं, B.Tech कर सकते हैं, बीएससी कर सकते हैं, बीकॉम वगैरह, ये कई सारी आप लोगों की यहाँ पर रहती है। ठीक है, ये नॉन टेक्निकल प्रोफाइल है। इसी तरीके से यहाँ पर एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग, ये भी नॉन टेक्निकल प्रोफाइल निकाली गई है। एग्जीक्यूटिव ट्रेनिंग ये मार्केटिंग के क्षेत्र में है और आप लोग जानते हैं नॉन टेक्निकल प्रोफाइल के लिए टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों एलिजिबल रहते हैं। अब बात है साइट इंजीनियर, मतलब साइट मैनेजर कह सकते हैं, साइट इंजीनियर कह सकते हैं। तो साइट मैनेजर एक तरीके से देखा जाए तो इसके लिए टेक्निकल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, Graduate अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा अप्लाई कर सकते हैं, आईटीआई कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, एज वेल एज आप लोग जरूर अप्लाई करें।
अब बात आती है यहाँ पर जीईटी ऑपरेशन। अब जीईटी मतलब graduate engineer training. Graduate engineer training का मतलब होता है फ्रेशर कैंडिडेट। ऑपरेशन ऑपरेशन मतलब जहाँ पर आप लोग का ऑपरेशन मेंटेनेंस वगैरह होता है, उस डिपार्टमेंट में आप लोग को हायर किया जाएगा। तो यहाँ ओनली ऑन Graduate कैंडिडेट ही अप्लाई करेंगे जो हमारे टेक्निकल क्षेत्र से हैं। अब आता है फाइनेंस। तो फाइनेंस में जैसे सीए वगैरह कर रखा है, चार्ट एंड अकाउंट वगैरह की जॉब करते हैं ये लोग सीए, ठीक है। तो ये सीए वाले जो होते हैं फाइनेंस से रिलेवेंट जो भी कोर्स आप लोगों ने कर रखा है वो यहाँ एलिजिबल रहेंगे, ठीक है, वो ही यहाँ पर ट्रेनिंग की जॉब कर पाएंगे। नेक्स्ट है कॉमर्शियल क्षेत्र में, तो आप लोग नॉन टेक्निकल वाले एलिजिबल रहेंगे। उसके बाद आता है डिप्लोमा ट्रेनिंग वालों के लिए, सिविल वालों के, तो सिविल से रिलेवेंट जितने भी कैंडिडेट हैं वो सभी यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अब आता है Graduate वालों के लिए, Graduate इंजीनियर ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, तो इलेक्ट्रिकल से रिलेवेंट जितनी भी आप लोगों की वैकेंसी निकाली गई है यहाँ पर आप लोगों की बल्क में हायरिंग निकल रखी है तो जरूर कर देना। तो चलिए मैं आप लोगों को एक यहाँ पर बता देती हूँ। चलिए डिप्लोमा वालों को यहाँ पर ओपन कर लीजिए। तो गाइस देख सकते हैं यहाँ पर ये freshers के लिए तो ज़्यादा कुछ बताया नहीं गया है, लोकेशन वगैरह इतना नहीं बताया गया, ऑल इंडिया लोकेशन रहती है। तो अब आप लोग को अप्लाई किस तरीके से करना वो मेनली जाना। अप्लाई करने के लिए आप लोग को यहाँ ऊपर अप्लाई का ऑप्शन दिया गया, अप्लाई पे क्लिक कीजिए। अप्लाई पे जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके का टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ आप लोगों को दो टैब मतलब मिल रहे हैं, देखिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, फर्स्ट नेम डालना है अपना। फर्स्ट नेम में आप लोग जो जैसे first name, second name, last name, काफी सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, मैं इसको क्लियर कर देती हूँ क्योंकि मैं चाहती हूँ आप लोग का जो कंफ्यूजन पॉइंट है वो क्लियर रहे। फर्स्ट आप लोग का नेम जो होता है जैसे मिस्टर, मिसेज, ये सब जो लगाते हैं वो आप लोग यहाँ पर लगाइए। देखिए अगर बॉयज है और वो क्या लगाएंगे, मिस्टर, ठीक है। अगर हमारी गर्ल्स हैं तो वो जैसे जो मैरिड गर्ल्स होती हैं मैरिड वाली, तो वो लगाएंगे मिसेस, लेकिन अगर अनमैरिड है तो वो लगाएंगे मिस, ठीक है। अब सेकंड नाम में आपका मेन नाम आ जाएगा, लास्ट नेम में आप लोगों का सरनेम आ जाएगा, ये बेसिकली आ जाएगा। पासवर्ड आप लोग कोई भी अपना क्रिएट कर सकते हैं। पासवर्ड सभी कैरेक्टर से रिलेवेंट होना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि एक ही इंग्लिश इंग्लिश वाले आप लोग के सारे वर्ड हो गए। तो काउंटिंग आप लोग का English small letter, capital letter, specific, specific में जैसे हैज हो गया, ये एट द रेट हो गया, स्टार हो गया, ये सभी आते हैं, तो इनमें से ये भी शामिल करें। ईमेल आईडी अपना डालेंगे, दान आप लोग रिपीटेड आईडी, और उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है यस करने का, तो इस पे यस कीजिए। यस करेंगे तो रजिस्टर एंड अप्लाई का ये ऑप्शन ऑन हो जाएगा। रजिस्टर एंड अप्लाई का मतलब है जैसे आप लोग इस पर क्लिक करेंगे ये रजिस्टर एंड अप्लाई हो जाएगा। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो गाइस एक बड़ा सा फॉर्म ओपन होगा, इतना भी बड़ा नहीं है तो टेंशन वाली बात नहीं है। वहां सिंपली आप लोगों से क्या मांगा जाएगा, आपकी क्वालिफिकेशन और रिज्यूम अपलोड कराया जाएगा, उसे कर देना और फाइनली ये आप लोग का सबमिट हो जाएगा। तो ये आप लोग का प्रोसेस था। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।